दोस्तों सुबे का नाश्टा हमारी डाइट में एक बहुती एहम भूमी का निबाता है और अगर आपके नाश्टे का हिस्सा अंडा है तो इससे बढ़िया कुछ भी नहीं अंडे के सेवन से ना सिर्फ सर्दिया बलकि हर मोसम में फाइदा मिलता है अंडा खाने का सबका अपना फलेवर और टेस्ट होता है किसी को अंडे उबाल कर खाने पसंद है तो किसी को इसका ओमलेट बना कर खाना अच्छा लगता है और कोई इसे कड़ी के रूप में भी खाना पसंद करता है दोस्तों अंडा प्रोटीन और अमीनो एसिड का एक बहुती अच्छा सोर्स है आपको बता दें कि अंडे में 9 तरह के अमीनो एसिड होते हैं जो शरीर की जरूरतों को पूरा करते हैं इसमें वाइटमिन A, B, B12, वाइटमिन D और वाइटमिन E की भी बरपूर मातरा होती है इसके लावा ये फॉलिट, सेलेनियम और केक नीज लवनों का भी एक अच्छा सोर्स है तो आज Life X में हम आपको बताने जा रहे हैं उबले हुए अंडों के स्वास्थे वर्दक और ओश्यतिय गुनों के बारे में तो चले इसके बारे में जानते हैं दोस्तों कई लोग अंडे को अपनी डाइट का हिस्सा इसलिए नहीं बनाते क्योंकि उन्हें लगता है कि इसके सेवन से वे लोग मोटे हो सकते हैं अगर आप भी किसी ऐसी गलत पैमी का शिकार हैं तो आज हम आपको बताएंगे कि उबले अंडे के सेवन से कैसे आप अपने मोटापे को घटा सकते हैं और साथ ही हम आपको ये भी बताएंगे कि उबले अंडों के सेवन से कैसे दुबले बतले लोग भी अपना वजन बढ़ा सकते हैं तो चले दोस्तों जानते हैं उबले हुए अंडों के फाइदों के बारे में सबसे पहले दोस्तों जानते हैं कि मोटापे को घटाने के लिए आपको कैसे करना है उपले अंडों का सेवन इसके लिए दोस्तों आप चार से पांच अंडे लीजिए और उन्हें अच्छे से उबाल कर आप इसके पीले भाग जिसे अंडे की जर्दी और इंगलिश में योग भी कहा जाता है उसे निकाल दे और फिर इसके सफेद भाग का सुबह नाश्ते में सेवन करें दोस्तों अंडे के पीले भाग में फैट होता है और सफेद भाग में प्रोटीन और हमें वजन कम करने के लिए प्रोटीन की अधिक आवशक्ता होती है इसलिए आपको मुटापा कम करने के लिए सिर्फ सफेद भाग का ही सेवन करना है तो चले दोस्तों अब हम जानते हैं कि जिन लोगों का वजन कम है वो कैसे उबले अंडों का प्रियोग करें जिससे उनका वजन बढ़ जाए दोस्तों वजन बढ़ाने के लिए आप लोगों को पूरे अंडे का सेवन करना चाहिए यानि सफेद और पीला भाग दोनों खाने जरूरी है इसलिए आपको उबले अंडे का सेवन पीले भाग के साथ ही करना है दोस्तों अंडे के पीले भाग में गुड फैट होता है जो शरीर को स्ट्रॉंग और हेल्दी बनाता है इसके इलावा दोस्तों अंडे का सेवन आपके मांसिक विकास यानि की मैंटल एबिलेटी के लिए भी जरूरी है अंडे में मजूद ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स और वाइटामिन्स दिमाग के लिए काफी फाइदमंद होते हैं इसमें कोलिन पाया जाता है जिसके सेवन से यादाश्त में बढ़ोतरी होती है जिसके सेवन से स्वर्ण शक्ति तो बढ़ती ही है साथी दिमाग की कारेक शमता भी बढ़ जाती है ऐसे में अंडे में मुझूद high level proteins इन्हें मजबूत और खूबसूर्थ बनाए रखने में मदद करते हैं बालों के विकास और उन्हें मुलाइम बनाए रखने के लिए आप अंडे के सेवन के साथ साथ आप अंडे को अपने बालों में भी लगा सकते हैं आप अंडे को दही या सरसों के तेल में मिला कर भी अपने बालों पर लगा सकते हैं ऐसा करने से आपके बाल soft, मुलाइम और shiny हो जाते हैं दोस्तों क्या आप जानते हैं कि उबले अंडों का सेवन हमें दिल की बिमारियों से भी बचाता है जी हाँ आपने बिल्कुल सही सुना तरसल अंडे के पीले भाग में unsaturated fat पाये जाता है जो की हार्ट के रोगियों के लिए काफी अच्छा होता है ऐसा इसलिए क्योंकि इसमें मुझूद unsaturated fat हमारी धमनियों में blood sugar level और cholesterol को कम करता है जिससे दिल की बिमारियों का खत्रा कम हो जाता है इसलिए दोस्तों आप अपनी diet में उबले अंडों को ज़रूर शामिल करें दोस्तों अगर आप रोज सुबे उटने में आलस मैसूस करते हैं तो उबले अंडों का सेवन आपके लिए बहुत जरूरी है उबले अंडे एक बैतरिन एनर्जी बूस्टर है रोज सुबे नाश्ते में इसे लेने से आपको पूरा दिन एनर्जी मिलेगी क्योंकि अंडे के पीले भाग में healthy fats होते हैं जो शरीर को उर्जा भी देते हैं जिन लोगों को आँखों का कोई रोग है या जिन बुजूर्गों की आँखों की रोशनी कम हो गई है उन लोगों को हर रोज दो उबले अंडों का सेवन जरूर करना चाहिए अंडे में vitamin A होता है जो हमारी आँखों के लिए बहुत अच्छा होता है दोस्तों pregnant ladies को घर्ब अवस्ता के दुरान healthy चीजों का सेवन करना चाहिए और अंडे healthy चीजों में से एक है इसलिए घर्ब में पल रहे बच्चे के मांसिक और शारीरिक विकास के लिए उबले अंडों का सेवन जरूर करें दोस्तों कई लोगों के शरीर में आइरन की कमी हो जाती है जिससे उन्हें सरदर्द, चिर्चिरापन, बदन दर्द, खून की कमी होने लग जाती है तो यदि आपको ये समस्या है तो ऐसे लोगों को उबले अंडों का सेवन जरूर करना चाहिए अंडे में काफी मात्रा में आईरन होता है जो शरीर में खून की कमी को दूर करता है और शरीर को ताकत देता है तो दोस्तों इन सभी फाइदों का भरपूर लाब उठाने के लिए आप अपनी डाइट में उबले हुए अंडों को ज़रूर शामिल करें तो दोस्तों ये है हमारी आज की खास वीडियो जिसमें हमने आपको बताए उबले हुए अंडे खाने के गजब के ओशद्ये और स्वास्ते वर्दक फाइदे